हेलो स्टूडेंट्स मेरा नम है अनमोल अते आज असी करन जा रहे हां क्लास 10 ते एक्सराइज 1.1 ए उस दा सेकंड पार्ट है फर्स्ट पार्ट विच असे उस दी इंट्रोडक्शन कीती सी ता तुसी किरपा करके ओ व्यूडियो जरूर देख लेना ता शुरू कर देयां सी अपनी एक्सराइज 1.1 दा फर्स्ट क्वेश्चन एक्स्प्रेस इच नमबर एज आ प्रोड़क्ट ओफ इट्स प्राइम फेक्टर देखो एक क्वेश्चन करन तो पहला ता उन्नू पता होना चाहिएंद है रियल नमबर की हम देने ए में वैसे इंट्रोड़क्शन वाले पार्ट विच करा चुकियां रियल नमबर्स ए यूनिन है रैशनल नमबर अथे ए रैशनल नमबर्स दी अथे इनना नू नमबर लाइन ते डेनोट किता जा साकता है तोसी ओ इंट्रोड़ वाला पार्ट जरूर देखना है इनना नमबर्स दे फॉर्म दे विच लिखने इस नमबर नू ठीक है हार इक नमबर नू प्राइम नमबर दी प्रोड़क्ट विच लिखने ता अशी शुरू कर दें साड़ा पहला क्वेश्चन तो देखो कि ते 140 इसनू लिखने प्राइम नमबर दी प्रड़क्ट रती विच्छे तो देखो इसनू कि में करने 1, 14, तो 140 लिखने यह हम दे factors इसरा ही यसी factor बनोने है ठीक है तो देखो होन प्राइम नमबर लेने है तो उसी पहला याद रखना है भी प्राइम नमबर केड़े केड़े सब्तो शोटा प्राइम नमबर 2 अगला 3 फेर 5 फेर 7 11 13 17 19 एट सेक्टरा जो बहुत नमबर ने ता सी पहला एही नमबर देगा दिया ता सब्तो छोटे प्राइम नमबर दे लेके जाना है भी यह डिवाइ हुआ है ता यहें 2 नाल डिवाइड हो जेगा ता तू पहला दो अखर चकने है पहले तू दे टेवल ते 14 कित्थे अंदा है 7 ते 27 जा 40 14 जीरो एज टे लग जेगी तो देखो फेर आएं फेक्टर बनाने है यह तो उन फेक्टर बनाने आउने चाहिए ठीक है जे नहीं हो देता तो उसे में दास सकते हूं अपहां एक वीडियो कर लांगे ना भरी हुँन देखो 70 70 एक इसते जाएगा यह भी पिछे 0 1 7 minus 6 1 ते ते 1 लगा दांगे हुन देखो ए है पैंसल वाला वर्क वान एत्थे नहीं लगाना पेपरच जे तो ची कर रहे होंगे ते 1 नहीं लगाना ठीक है तीचरों लगेगे 1 लगाया थे तो ए मन चे सोचना है एत्थे लगेगे 1 ए है 10 टूदे टेबल ते 10 होंदा है 5 देखो और 2 टेबल ते 35 नहीं होंदा 3 टेबल ते भी एड़ाइड नहीं होंदा इसमू करांगे सी 5 दे टेबल ते 5 दे टेबल ते किते जाओ 5 7 जा 35 7 इज आल्सो रियल नमबर अब प्राइम नमबर सो 7 बन जा 7 ता 140 दे फैक्टर्स आगए ने 2 इन्टू 2 इन्टू 5 इन्टू 7 हुन देखो ता एक 1 भी है वरे 1 बन जा वान ते इत्थे 1 लेखना जरूरी है हुन देखो इसमू सी सिंपल फॉर्म चिक में लेख सकते है 2 टू टाइमस है ता 2 दी पावर 2 इन्टू 5 इन्टू 7 वान निगलेक्ट करती प्राइम फैक्टर्स दी फॉर्म दे विच अपां हार इक नंबर दी यह बहुत इजी कोश्चन है तो असानी ना हो जेगा आजेगा हुन देखो अगला कोश्चन एक सुश पंजा इसनू कुमें करना है सब तो पहला इस दे फैक्टर्स बना लो फैक्टर्स लिए सब तो शोटा प्राइम नंबर बस तो देखने है भी दो ते जाएगा कि नहीं दो टू देटेवल ते 15 नहीं होंदा पर 15 ते काट 14 जरूर होंदा है ता 27 जा 14 14 15 चो 14 माइनिस किता एक बाच गया और उरे मतलब जया पा उरे लगा दांगे ता ये वान जेगा 16 टू देटेवल ते 28 जा 16 ठीक है ये थे 1 लगना है पर तुस्सी नहीं लगाऊ ना क्योंकि पिछ लगेगा भी एक कोस्चन गल्थ का रहे हूं इसलिए ठीक है मन सोचना है बन अच पिछे 8 है ये चला जाएगा टू देटेवल ते 23 जा 6 6-7 बन लगा दांगे ये बन जागा 18 टू नाइन जा 18 और ये बन जा थार्टीन ये टू देटेवल ते नहीं जाएगा इसनों किस टेवल ते लगे जाओ आँगे 3 टेवल ते 3 बन जा 3 एंड 3 3 जा 9 तो ये बन गया 13 हूं देखो 13 साथा अल्रेडी प्राइम नंबर्स विच आ रहे है ता एक किसे टेवल ते नहीं जाएगा ता 13 बन जा 13 ठीक है ता ये बन गये एक सवश बन जा दे factors की की बन गये 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 13 ये इस दे factors ने इसनों भी आप पावर्स लिख दांगे 2 दी पावर 2 इंटू 3 इंटू 13 इदा की मतलब है दो नू दो बार लिख्या हो गया है ठीक है हूं देखो अगला question 3,8,2,5 देखो पिछे 5 है ये से लिए 2 दे टे बलते नहीं जाएगा 3 दे टे बलते है अपा एक बार कोशिश कर दे है ये रफ बर्क होएगा 3 बन जा 3 3 टू जा 6 ये है 2 जाएथे 2 लगा दांगे 3 से बन जा 21 ये थे 22 है तो एक बाच जाएगा अइथे लगा दांगे वो बन जाएगा 15 टू 3 टे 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 बलते 15 आऊँद है ये ही जाएगा 3 ते जितो नो आए नहीं समझा रहा ये है ये की हो रहे है ता तुसी की कर सकते हो 3 नो डिवाइड कर सकते हो 3 डिवाइड 3 8 2 5 3 1 जा 3 0 बाच गया 8 उत्रे गा 3 2 जा 6 टू बाच गया माइनस करे तो टू बाच गया आ टू तर जागा 3 7 जा 21 बाच गया अते एक आ जो 5 जो निच्चे तर जागा 3 5 जा 15 ये पूरा पूरा डिवाइड हो चुकिया एसले ही साड़ा नेक्स्ट होएगा 3 2 प्राइम नंबर नहीं क्योंकि ओस विच पूरा डिवाइड नहीं होंदा तो देखो किन ना आगया आही अंसर अपना आगया और इते लिखतांगे 1 2 7 5 देखो हुण देखो हुण एक ये 3 ते चला जाएगा इसनू करके देख़णांगे जो दो तो जी फर्स टाइम करोंगे इसवाल ता तो उन्हों बहुत लेंद्ध ही लगणगे भी ये साठीता समझ नहीं आ रहे है पर जदों प्रैक्टिस करोंगे तो ये हो जाणगे सानी नाट सवाल देखो 3 दे टेवल ते 12 कित थे होंदा है 3 4 जा 12 3 4 जा 12 कोशनी बचा 0 7 उत्तर गया 3 2 जा 6 1 बाचा गया आप 5 उत्तर जेगा 3 दे टेवल ते 15 5 ते 3 5 जा 15 तो मतलब ये हे भी 3 दे टेवल ते आ रहे है इसलिए ये थे भी 3 लगा मांगे अंसर आ लिखांगे 4 2 5 4 2 5 उन्हें देखो 3 दे टेवल ते जा रहे है जी जा रहे है ते 3 लिखना है जिनना प्रोडक्ट आ वेथे लिखना है तो करके देख देए प्रेक्टिस प्रेक्टिस मेक्स अ पर्फेक्ट मैं 4 2 5 इसमों 3 ते करके देख्या 3 1 जा 3 एक बाच गया 2 उत्रया 3 4 जा 12 0 बाच गया 5 उत्रया 3 1 जा 3 क्योंकि 6 बढ़ा हो जागा 5 तो ते 2 बाच चके है तो इस दा की मतलब है कि अपना 4 2 5 425 ते नहीं जा दा तो next प्राइम नंबर 3 तो next प्राइम नंबर इस 5 और इसनों 5 ते ले आके देखांगे 4 2 5 5 ते टेबल ते 42 जाज तो शोटा नंबर है 40 ता 5 8 जा 40 2 बाच गया 5 उत्तरेगा 2 5 जा 25 ता 0 कुछ नहीं बचया ता मतलब हुने हे जाएगा 5 ते अंसर अपना है 85 85 ठीक है हुन देखो हुने 3 ते नहीं जाएगा क्योंकि ते फाइब ज्यादा है ता ही पिछ्चे उने 3 नहीं लिख साथ है तो ज्यादा लिखांगे जाहीं लिखांगे ता 5 वन जा 5 यह एट ते तरी बाच गया 5 7 जा 35 ठीक है ता हुन देखो 70 जा आले प्राइब नंबर्स थे तहा अपने प्राइम नंबर्स आ गई ने 3, 8, 2, 5 दे 3 इन्टू 3, इन्टू 5 इन्टू 17 स्वारी, एक 5 रह गया 5, ठीक है तो हुन देखे से नूँ पावर से लिखे दाँगे 3 दी पावर 2 इन्टू 5, दी पावर 2 इन्टू 17 ओके एक कोस्चेन दुसी एक पार आप दे अथनार प्रैक्टिस भी करने है अधि यह अपनी कोपी दे उतार लेने है ताकि ता अन्नों जिदो दूसी प्रैक्टिस करों ता अन्नों सिंपल एक बार देखन ना ले एक कोस्चन समझ आ जान ता हुन असी करते हैं अगले कोस्चन हाँ जी स्टूडेंट्स ता अगला कोस्चन है पांज हजार पांज ता देखो इसनू कि मैं करांगे ए देखन विच बहुत असान लाग रहे हैं सब तो पहला है टू ते नहीं जाएगा थ्री ते भी नहीं जाएगा क्योंकि अपर पहलना फैक्टर अपना लेगी पांज जीरो जीरो पांज एन उस दे फैक्टर इसनू जा अपर थिरी ते लगके चल देए थ्री बन जा थ्री ए टू जाद है टू रे लगा दांगे अपर टू सौरी लग या टू जे टे टे बल ते 20 नहीं जाएगा इसलिए जाएगा 5 ते 5 अंजा 5 जीरो एस टेस उत्तर नहीं उस तरह 5 अंजा 5 ठीक है हुँन देखो उन्हें इसनू किस ते लेके जा मांगे उन्हें 5 ते ते नहीं जा रहा देख रहे है तां अपां डिवाइड करके देखे हैं 7 नहीं कि ये जा रहे है पूरा पूरा डिवाइड होएगा 1, 0, 0, 1 ता 7, 1 जा 7 3 बच गए माइनस करे तो हम देखो 0 तर गे नीचे 7, 4 जा 28 2 बच गए आ एक नीचे आजेगा 7, 3 जा 21 पूरा पूरा कैंसल हो रहे है तां ये जाएगा 7, 3 बच की ना लिखांगे 1, 4, 3 ठीक है हम देखो 1, 4, 3 143 ये देख देख देखां कि ये हम 7 जाएगा 7 तो उसी प्रेक्टिस करके देख रहे हैं प्रेक्टिस ना लेह स्वाल हो जानेगी 7, 2, 14, 0, 3 बच गया तो देखो ये 3 बच गया तो नहीं जा रहे है 7 तो नेक्स प्राइम नंबर 11 होंदा है 1, 4, 3 11 बच गया 3 बच गया 3 नीचे आजएगा 11, 3 जा 33 ठीक है तो ये पूरा-पूरा डिवाइड हो रहे है तो अपने ये लिखांगे 11 तो ये अंसर इस 13 ठीक है अँँ देखो 13 इस आलसो प्राइम नंबर ये इसलिए 13 बच गया 13 ठीक है तो अपने 5005 देखकी ठीक ही प्राइम फेक्टर्स आए ने वो लिख देने आप हां रहते है 5 इन्टू 7 इन्टू 11 इन्टू 13 तो ये आप रांसर आ गया ठीक है एक कोस्चन भी हो गया अगर देखो पहले कोस्चन दे पांच टाइप्स ने आपा लास्ट टाइप टे पहुंच चुकी है I think ए पार्ट सब तो ओक्खा है बट कर दे ट्राइ कर दिया 7,4,2,9 तो देखो ए टूते नहीं जाएगा पिछे 9 है 3 ते जा सकता है क्योंकि पिछे 9 है तक कि 3 ते भी चला जा सकता है तो पकर के देखे दिया की है 7,4,2,9 डिवाइड तो देखो 3 ते लिजान दी कोशिश कर दिया 3 3 तूते जा सिक्स यह जी तो तुसे प्रैक्टिस करोंगे तो तो इस स्पीट अपने आप होजेगी 1 बच गया निच्चे 4 आ गया 3 तूते जा 9 1 बच गया 9 निच्चे आ गया तो देखो 3,6 जा 18,19 बच गया यह पूरा डिवाइड नहीं होया यह इसलिए 3 ती नहीं जाएगा तो देखो students, तुसी की करना है यह question थोड़ा सा length ही है मैं तो पहले नहीं दास चुके है यह 5 ते भी नहीं जाएगा ठीक है तुसी करके रिखना है कि 5 ते जानता है क्यों नहीं जा रहा किन्ना बाच दै 5 ते नहीं जाएगा 7 ते भी यह नहीं डिवाइड होएगा completely डिवाइड नहीं होएगा यह मैं आ हो रहे है ट von 2 बचनाई ना, 3 बचनाई ठीक है 5 ते नहीं जाएगा 7 ते नहीं जाएगा 11 ते भी यह नहीं जाएगा 13 ते भी नहीं जाएगा next prime number 70 तो देखो A मैं क्यों नहीं करा रहा क्योंकि G मैं A है इत्य पाग अकरों लाग या डिवाइड करों लाग गया ता ये वीडियो बहुत लेंथी हो जेगी ठीक है ता ये हुन तोड़ा बच्च्छाना काम है तुस्सी याप पी करके देखने है ता अपा 17 ये हो जेगा वैसे 17 नड़ ता अपा एक फ़र करके देख लेने हो कैंफ़र्म कर लेने भी हो रहे है 7429 नख हुन तुसी ये नी कहना भी तोब पता है तो पाmal में 70 ये लगा जया रहा हूं जे मैंनू ना पता हूँ ना पहला 5 ना करदा फिर 7 ना करदा फिर 11 ना करद फिर teakना इस ही न, 70 थे, 17 थे, ता इसलिए में सिदा ब्रैक्ट एथे आगया, तोसी यह कर निये, ब्रैक्ट इस, होन देखो, 17, इस ते कि में लागे जाम आगे, ता 17 ता टेबल तो न ओना चाहिए जरूर, ता 17, 4 था हूंदा है, 60, जोरी, 17, 4 17, 4 जा 68 17, 4 जा 68 एक ने बाच गे 6 बाच गे ता 2 निच उत्र रेगा 62 हुन 17, 3 जा 51 51 जा माइनस करे जा माइनस करे ये बाँ जेगा 11 ता ये 9 निच उत्र रेगा हुन देखो 17, 7 जा 119 ता पूरो पूरो डिवाइड हो गया ता कुछ नहीं बचेगा ता अप इत्र लेखे दिया क्वेश्चन देखो 17 सारी देखो जो आ है वो अप औरे लिखांगे आते जो उपर अंसरा है अपना वो बेस लिखांगे 4, 3, 7 हुन देखो इसनु किस्ते टेबल ते लेखे जाम आगे देखो उन्हें स्तारा आते गया तक आपको ट्राइ कर दें कि 17 ती ही चला जाए देखो 4, 3, 7 ता 17, 2,34 ता 73, 51 ता अपको 17, 2,34 देखो इस चो माइनस करो यहाँ जिगा अपना 7 आप साथ निच्चे तरहा देखो 17, 4 जा हुन दे 68 यह बाचे गया 9 तो 9 किसे टेवल ते नहीं जा रहे हा ता यह 9 अपना बाचे गया ता देखो अपना 17 ते डिवाइड नहीं हो रहा ता नेक्स्ट क्यों दे प्राइम नूमबर 19 ता आपना 4, 3, 7 ता 19 बाचे जाएगा 5 निच्चे जाएगा 7 ता 19 ती जा हुन जाएगा 57 ता पूरा पूरा कम्प्लीट हो गया ता देखो बाहर है 19 19 अंदर जाएगा 23 ता देखो हुन 23 आप खुद प्राइम नूमबर है नेक्स्ट प्राइम नूमबर है 19 तो ता 23 बाचे जा 23 कम्प्लीट कम्प्लीट डिवाइड हो गया हुन 7, 4, 2, 9 दे फैक्टर्स की किया गए 17 इन्टू 19 इन्टू 23 मल्टिप्लाइ मेंज इन्टू ठीक है जिथ मैं इन्टू पोल जाएगा ता मतलब मल्टिप्लाइ है मल्टिप्लाइ है तो क्वेस्चन नंबर 1 एक्सराइज 1.1 दा हुन ए वीडियो इत्थे ही खतम होँदी है असी नेक्स्ट वीडियो दे विच करांगे एक्सराइज 1.1 दा क्वेस्चन नंबर 2 औते क्वेस्चन नंबर 3 ता बने रहना साथ दा चैनल दे न बहुत वो तन्वाद